हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ एक कटोरी कच्चे चावल और एक कच्चे आलू से बनाएंगे आज हम टेस्टी टेस्टी Snacks recipe, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये दोनों चीज़ें सभी के घरों में आसानी से मिल जाती हैं। तो चलिए बनाते हैं। रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कटोरी कच्चे चावल। इसको मैंने दो घंटे के लिए भिगोकर छोड़ दिया था। इसको हम एक कटोरी चावल लेंगे, उसको दो तीन बार पानी में अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसको इस पानी में छोड़ देना है दो घंटे के लिए। दो घंटे बाद देखिए यहाँ पर हमारे चावल है जो अच्छे से फूल चुके हैं। इसका मैंने एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया। अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार, उसमें हम सारे चावल को डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, दो चार चम्मच के करीब, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना। और इसको हमें एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है। में कोई भी चावल का टुकड़ा नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल बारीक पीस लेना है इसको हमें। इसको हम एक साइड रख देते हैं। अब यहाँ पर लिए दो छोटे साइज़ के आलू, इसको मैंने पानी में छोड़ दिया था छिलका उतार के। अब यहाँ पर दूसरा बर्तन लेंगे, इसमें हम कद्दूकस कर लेंगे इन आलूओं को अच्छे से। इनकी जगह पे आप एक बड़े साइज़ का आलू भी ले सकते हैं और इनको अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि इसका पूरा का पूरा स्टार्च जो निकल जाए आलू, जब तक इसका साफ पानी दिखाई ना देने लगे। देखिए यहाँ पर मैंने दो तीन बार इसको वॉश कर लिया है, एकदम से साफ पानी दिखाई दे रहा है। अब चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर हम लेंगे एक पैन, पैन में थोड़ा सा यहाँ पर तेल डाला है और इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई और यहाँ पर थोड़ा सा लेंगे हम हींग, एक चौथाई चम्मच के करीब। और ये मैंने एक मिर्च को इस तरह से बारीक कट करके लिया है, हरी मिर्च। इसकी जगह पे आप लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे चार पांच करी लीफ को तोड़ करके डाल देंगे और इसकी जगह पे आप हरा धनिया भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास है तो। इसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी का भर करके। जब तक पानी में उबाल आता है उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं आलू जो हमने कद्दूकस करके रखे थे। इसको भी हम एक मिनट के लिए पकाएंगे। कच्चे आलू की जगह पे यहाँ पर आप उबले हुए आलू का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पर हमें कच्चे आलू का इस्तेमाल किया है। ये बहुत ही जल्दी पक जाएगा इस तरह से कद्दूकस करने के बाद। अब इसमें हम डाल देते हैं नमक और इसे हमें थोड़ी सी देर और पकाना है। जैसे हमारा आलू आधे से ज़्यादा पक जाएगा, इसमें हम डालेंगे यहाँ पर जो हमने चावल का पेस्ट बना के रखा था वो। गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर लो कर देंगे और लो फ्लेम पर ही हमें जो चावल का पेस्ट है अच्छे से मिक्स करना है। इसको लगातार चलाते रहना है और कि यहाँ पर बहुत ही जल्दी पक कर तैयार होंगे हमारे चावल, क्योंकि हमने इसको दो घंटे के लिए पहले ही भिगो कर रखा था। देखिए थोड़ी सी देर में ही ये जो चावल हैं हमारे अच्छे से पेस्ट के रूप में आ गए हैं। इसे हमें एक दो मिनट और बस चलाते हुए पकाना जब तक कि ये अच्छे से पैन को छोड़ने ना लगे।
इसको हमें एक डो की फॉर्म में आने तक ही पकाना है। जैसे ही हमारा पेस्ट है डो की फॉर्म में आ जाएगा, यहाँ पर गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बंद और इसको हम अलग से एक बर्तन में निकाल लेंगे। देखिए यहाँ पर हमारा चावल है अच्छे से पक गया है। अब हम लेंगे एक प्लेट, कोई भी थाली या प्लेट ले लीजिए, उस पर आप थोड़ा सा घी या तेल डालिए और उसको अच्छे से ग्रीस कर लिए। उसके बाद यहाँ पर जो चावल का पेस्ट हमने रखा था उसको थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इस तरह से कटोरी से फैला लेंगे, क्योंकि वैसे तो स्पैचुला से चिपक जाएगा। यहाँ पर मैंने इस कटोरी ली है और इसको अच्छे से इस तरह से ऊपर से बिल्कुल प्लेन कर लिया है और अच्छे से इसको फैला दिया है और इसको अब हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। यहाँ पर हमारा जो पेस्ट अच्छे से ठंडा हो गया है, इसको मैंने पंखे की हवा के नीचे रख दिया था। इस तरह से हम इसको पीसेस में कट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इस तरह इसको रेक्टेंगल शेप में कट किया है। आप जो चाहे इसे शेप देना चाहे वो कर सकते हैं। इसको आप स्टोर भी करके रख सकते हैं फ्रिज में। जब भी आपका मन करे आप इसे फ्राई करें और सर्व कीजिए। यहाँ पर हम इसको अभी फ्राई कर लेते हैं। फ्राई पैन में हम थोड़ा सा तेल लेंगे। जैसे ही हमारा तेल यहाँ पर मीडियम गर्म होगा, इसमें हम पीसेस को डालते जाएँगे। जितने पीस एक बार में आ सकते हैं हम उतने ही डालेंगे यहाँ पर और इसको हम अलट पलट के पकाएँगे। जैसे ही यहाँ पर एक साइड से अच्छे से पक जाएँगे ये, इसको हम दूसरी साइड पलट देंगे। इसी तरह से हमें दोनों साइड से इसको पलट के पकाना है जब तक कि इसके बाहर की साइड अच्छी सी क्रिस्पी सी लेयर ना आ जाए। इसे हमें इसी तरह से पकाते रहना है। एक बैच को पकने में यहाँ पर तीन से चार मिनट लगेंगे और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया हमारे स्नैक्स की रेसिपी का। और इस तरह से हमें दूसरा बैच भी पका लेना है। यहाँ पर देखिए दूसरा बैच भी मैंने इसी तरह से डाल दिया है और उसको भी हम पका लेते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नाश्ते को हम सॉस के साथ यहाँ सर्व करते हैं। मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। खाने में भी इतना ही टेस्टी बना, बाहर से एकदम से क्रिस्पी, कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि ये आपने कच्चे आलू और कच्चे चावल से बनाया है। और बनने में भी बहुत ही जल्दी बनता है, बहुत ही कम समय में बनकर तैयार होता है। Okay, bye.